इस वीडियो एपिसोड में आप सबों का स्वागत है ये क्वेश्चन्स इंडियन बैंक प्यू जिसका एक्जाम 6 अक्टूबर 2018 को संपन हुआ उसके ये एक्जाम के गुश्चन्स खुपसूरत होते हैं उसके डेटा एक तूसरे के लिए बने होते हैं वो आप से कुछ डिमांड करते हैं आई देखते हैं मैं अमर कुमार सिंग अमर सर अन अकैडमी पर भी हूँ जो एक फ्री लर्निंग एप है मैंने यहां पर ठेरों लेसंस और कोर्सिस बनाये हैं जो बैंक, SSC और रेलवे एक्जाम के लिए बहुत ही लावदायक हैं इनका लाव उठाने के लिए आप डाउनलोड करें अन अक अच्छाने का है एक से जयदा मिठाट से बनाय जाएगा आई इखता हूँ ए बोत थायू आप से distance of 60 km in 5 hours, total 5 hours. The speed in still water is 400% more than the speed of stream. Find the speed of stream. आप जेखरे, आप मेब बेगी 60 km, दोन मेब बेगी 60 km. distance तो से में, time 5 hours है. The speed in still water is 400% more, यानि 500% means 5 is to 1, U is to V, given. ये दिया हुआ है, कि U and V का इश्यो 5 is to 1 है. कैसे है? तो ये 100% है, तो ये 500% है. 400% मोर है, तो 500% है. इसका मतलब 5 is to 1 है. तो जहां तक X का सवाल है, ये 5 plus 1, 6 ना होगा. Y का सवाल है, 5 minus 1, 4 ना होगा. एक नया रिश्यो कंसल करके, X और Y का हम 3 is to 2 क्यों ना बोलते हैं? क्यों ना बोलते हैं? So that, so that, so that. कि हम ताइम की अगर बात करें, तो जोगी डिस्टन्स सेम है, इन्वर्स होगा, 2 is to 3. और टोटल क्या होगा? 5. और दिया हुआ है कि 5 आउस. तो 2 मिन्स, 2 मिन्स 2 आउस, 3 मिन्स 3 आउस, 5 मिन्स 5 आउस. अगर जहां तक सवाल है, X का, X का सवाल है, तो डाउन में, डाउन में, 2 आउस लगते हैं, 60 किलोमेटर जाने में. इसका मतलब, 30 किलोमेटर पर आउर. और आप में, उसी 60 किलोमेटर को जाने में, 3 आउस लगते हैं, तो 20 किलोमेटर पर आउर. हमसे स्ट्रीम करे स्पीट पूछा गया है, और हम यह जानते हैं, कि 30 माइनस 20 बाइ 2. As it is x minus y by 2 is equal to v, तो यह निकला 5 किलोमेटर पर आउर, एंसर, एंसर इस T. पोली समझे के नहीं, यह हमारा हुआ फर्स्ट मेथर्ड, यह फर्स्ट मेथर्ड, पहरे तरीके से. दूसर तरीके से भी हमनों बात कर सकते हैं, लेकिन यह मेथर्ड प्टेस्ट है, अगर सकंड मेथर्ड से बात करें, तो बोलते हैं, ठीक है, कोई बात नहीं, यह निकालने की क्या जरूरत है, यह निकालने की क्या जरूरत है, second method में बोलेंगे कि ठीक है कि जो ratio है 2 इस चो 3 है तो 2K और 3K माल लेते हैं क्या किसको माल लेते हैं speed यहां नहीं यहां आपर speed टाइम में आने की ज़रूद नहीं है 3K and 2K तो 60 km जाने में इतना आवर 60 km आने में इतना आवर and total time is 5 hours इसको solve कीजिए यानि 50 is equal to 5K इसका मतलब K is equal to 10 K 10 हुआ तो यह क्या speed है ना तो X का मतलब 30 km पर आवर next second question train का है पड़ताओं पड़ताओं a train having a speed of 72 km पर आवर cover a platform double of its length in 45 seconds how much time it will take to cover another train having length 400 meter and at a speed of 54 km पर आवर running in an opposite direction मुझे यह बताईए सबसे पहले यह दिया हुआ है कि train का जो length है उसका double है platform तो train का अगर X है तो platform का 2X है तो distance जो होगा distance पर दू जो इस speed आपका है जिसको आप लिखते हैं जो की average speed use होता है speed का मतलब average speed use होता है तो distance का मतलब X plus 2X होगा की नहीं speed का जहां तक सवाल है क्योंकि जब train एक platform को पार करती है तो दोनों के length के sum के बरावर distance दाए करती है 72 km per hour का मतलब इतना meter per second और time लगते है 45 seconds जदी होड़ी एक 2 इसे दीजिए दूसरा 2 इसे दीजिए 90 हो जाए 10 हो जाए 900 ना हो जाए तो 3x is equal to 900 तो x is equal to 300 meter x का मतलब length of train वही train जब platform को दूसरी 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 train को पार करती है तो दूसरी train का length कितना है 400 meter तो 300 plus 400 first train and second train train first और second तोनों train उसका length यह distance तोनों opposite direction में जा रही है तो relative speed का मतलब sum 72 plus 54 72 plus 54 लिखेंगे कि नहीं km per hour km per hour है इसको बोल दीजिए 5 by 18 meter per second और time कितना लगता है तो निकालना है is equal to t यही तो time निकालना है कि उसको कितना time लगेगा ज़रा दीखी ऐसा ठाचा है कि हमें तो मन करता है ऐसे ही काटते है 7 by 5, 35 यानि t is equal to 700 meter meter by 35 meter per second यानि 20 seconds बुले होगा गिन 20 seconds C is the answer ठीक है? clear? फस्स ट्रेंग का लेंग 300 स्ट्रेंग का लेंग 400 टोटल 700 meter अपोजी direction है add होगा speed meter per second में चेंग किया what is time time is equal to this यह सब कालकूलिशन रबड़ा भागा आप मन में कर सकते हैं लेकिन हर तरह के श्रून देखते हैं कि निका पहला भी होता है तो यह लिख के बताना जरूरी होता है चली अब हमनों चलते हैं अगले question की ओप third number question देखिए percentage का एक simple question है लेकिन एजामसंत वर धंग से होना चाहिए the salary of A is 25% more than B okay they both save 25% of their salary and the difference between their savings is Rs.2500 find the salary of B देखिए आप इसको solve करते हैं आप 100 मान सकते हैं 100 मान सकते हैं 25% ज़्यादा मान सकते हैं यह सब ठीक है मांगी यह आप मान सकते हैं लेकिन एक ही जो salary है वो B से 25% जाता है तो आप 100 मान करके 125 बोलते हैं ले सकते हैं लेकिन फिर जब 25% निकालीए गाना तो problem हो जाएगा best way यह है कि ratio 5 is to 4 है हमने इसे 500 माना हमने इसे 400 माना यह salary अब आपको कोई problem नहीं होगा यह salary है saving कितना है 25% 25% का मतलब 100 और यह income बोले income बोले salary बोले और यह क्या बोले saving इसका 25% क्या होगा saving 125 and this difference this difference is 25 and this difference is रुपीस 25 अंड्रेट दिया हुआ है यानी की यानी की यानी की 25 को यदी हम रुपीस 25 अंड्रेट कहें तो हंड्रेट को क्या कहेंगे 400 को क्या कहेंगे B की salary पूछी गई है इसको क्या बोलेंगे यह हंड्रेट टाइम्स है यह भी हंड्रेट टाइम्स होगा यानी की यानी की रुपीस 40,000 एंसर और यह समझे यह थर्ड टिंबर का हुआ यह best approach है ऐसे ही बनाया जाना चाहिए ओके इसके बाद आजाएए फूर्थ कुष्चन फूर्थ कुष्चन प्रबादी का है ऐसे कुष्चन लगातार एक्जाम में आ रहे हैं इसलिए ऐसे कुष्चन को सॉल करने का तरीका जरूर सीख लिजी इन बाद देर फिफ्टीन रड बाद्स ट्वल बूब बाद्स and why green balls one red color ball is picked up from the bag and its probability having red is 3 to 8 what is the difference between green balls and blue balls ठीक एक बाद है जिसमें red balls red balls 15 है blue balls blue balls 12 है और green के बारे में पता नहीं है that is why ये मन अगया है दिया हुआ है why one red ball लिकालते हैं अगर वो red है इसकी probability है तो इसका मतलब अगर total eight balls है तो red three है यानि कि ये वाला दोनों मिला करके क्या है five है पर three का मतलब तो हम जानते हैं into five तो five का मतलब भी क्या हुआ into five into five ये क्या हुआ into five यानि twenty-five अब इन दोनों का साँ twenty-five है तो twelve plus y is equal to twenty-five है तो why का मतलब क्या thirteen न है हमसे पूछा क्या गया है बट ये दिफरेंस बेविन green color balls और blue color balls green and blue का difference पूछा है thirteen minus twelve one होगा की नहीं ये बताई one minus c answer ठीक है मुझे पूरी उम्मीद है कि इस session को आपने enjoy किया होगा पूरी positive attitude के साथ लगे रही दिन प्रते दिन आगे पढ़िए पता तक नहीं चलेगा success का वो दिन कब आ गया All the best